नमस्कार, स्वागत है आपका नियूस प्लस पे बढ़ते हैं अभी की प्रमुख खब्रोखियों उत्य प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदतनात ने प्रदेश की जनता को संदेश देते हुए कहा कि प्रदेश की जनता ने हमें अपना सही योग दिया है पिछले पांच वर्षों में सभी का साथ मिला हम पिछले 25 महीनों से कोरोना से लड़ रहे हैं सियम योगी ने अपील की अभी भी कई लोगों ने वैक्सी नहीं लगवाई है इसलिए आप से अपील है जिन्होंने कोरोना की वैक्सी नहीं ली है वो को वैक्सीनेशन जरूर करवा ले आए सुनते हैं सियम योगी ने और क्या कुछ कहा प्रदेश की जनता जनारदन ने प्रदेश के समगरिव कास और सुरक्सा में प्षले पांच वर्षे के दोरान निरंतर अपना सकारात्मग योगदान हमें दिया है पांच वर्षे का हमारे साथ सरकार का ये कारेकाल सफलता पुर्वक आगे बढ़ रहा है इस दोरान पिछले बीस बाइस महिनों से नकिवल उत्तर प्रदेश बलकि देश और दुनिया इस सदी की सबसे बड़ी महमारी करोना से भी जूज रही है भारत के अंदर आधनिय प्रदान मंत्री जी के नेत्रतों में उनके मार्क दरसन में पुरा देश करोना के खिलाब एक लड़ाई प्रते एक नागरिक के जीवन और जीविकाव को बचाने के लिए लड़ रहा है फ्री में टेस्ट, फ्री में उक्चार, हर गरीब के लिए जुर्रतमंद के लिए फ्री में नई योजना और प्रदान मंत्री जी ने सब को वैक्सीन, फ्री में वैक्सीन की विवस्था भी की है मेरी आप सभी प्रदेश वास्यों से अपील है कि अबीबी एक संख्या है जिन्होंने कोरोना की वैक्सीन नहीं ली है मेरी आप सब से अपील होगी कोरोना के खिलाप लड़ाई ये देश की लड़ाई है हर एक बेक्तिका जीवन बहमुल्य है और इस बहमुल्य जीवन के लिए कोरोना का वैक्सीन एक सुरक्सा कवच है इस महामारी का तीसरा वैरियंट भी आ चुका है घबरानी क्या उसकता नहीं सत्रक्ता और साउधानी हमें इस महामारी से बचाने में बहुत साहिक होगी मेरी आप सब से अपील है कि आप सभी लोग जिन्होंने करोना की वैक्सीन नहीं ली है वे करोना की वैक्सीन जरूर ले ले जिन्होंने एक डोज ले ली है वे अपनी दूसरी डोज भी समय से ले ले बुजर्व लोगों के लिए हल्थ वर्कर्स के लिए करोना वारियर्स के लिए सरकार ने एक बुस्टर डोच की विवस्थवी की है आप जरूर इसको लें क्योंकि करोना जैसी महामारी के खिलाब मानोता के को बचाने की जो लड़ाई लड़ी जा रही है इसमें ये वैक्सीन सुरक्सा कबच का काम करेगा मुझे पुरा विश्वास है कि आप समय से अपना वैक्सीन ले करके अपने नौ योकों को भी इस महामारी से बचाने में योकदान देंगे खास तोर पर 15 से 18 वर्स के बीच के युवाओं के लिए भी फ्री वैक्सीन प्रारंब हो गई है हमारा प्रिया सुना चाहिए अगले एक सब्ता के अंदर 15 से 18 वर्स के हर एक युवाओं को हम वैक्सीन दे सके और इसको युद्धस तर पर ले लेंगे तो करोना हारेगा और भारत जीतेगा आप सब का मैं हिर्दै से आईवादन करता हूँ आपकी प्रतेपनी शुप कामना ही देता हूँ धन्यबाद जय ही भगवान परशुराम के मंदिर का फार्सा गिर गया जिसका उधगाटन सपा के राश्री अध्यक्ष अखिलेश यादव ने किया था जब डिप्टी सीएम केशप प्रसाद मौर्या से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये भगवान परशुराम अखिलेश यादव और उनकी पार्टी से गुस्सा है वो तो कहो फरसा अखिलेश के उपर नहीं गिरा सुनिए डिप्टी सीएम को ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहे न्यूश प्लस न्यूश प्लस 24x7 चैनल को सब्सक्राइब करें अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाए